आज मेरे समने कुछ ऐसे स्मार्टफोन गैजट्स है जो आपके स्मार्टफोन में करीब करीब एक DSLR वाले सारे फीचर्स एड़ कर सकते हैं या DSLR वाले फोटोज या वीडियोस कैप्चर करने में काफी जदा हेल्प कर सकते हैं और मैंने का करीब करीब जिसका मतलब आप भी समझते हैं कि एक स्मार्टफोन को 100% DSLR में कनवर्ट करना या वैसी क्वालिटी लाना वो भी एक एक स्टर्नल गैजट से लगबग इंपॉसिबल है क्योंकि मैं इस टॉपिक पर दो और वीडियोस पहले ही पोस्ट कर चुका हूँ जिन में मैं दीरे दीरे DSLR वाली क्वालिटी के एक एक लेवल करीब पहुँच रहा था जैसा कि अब देख सकते मेरे समने चार बॉक्सेस रखे हूँ है जिन में से तीन सिम सच के और एक डिफरेंट या बिक हर एक बॉक्स के अंदर एक डिफरेंट टैप का लेंज है जिसमें एक ही वाइड अंगल लेंज जिससे आपकी कैमरे की फ्रेम डबल हो जाती है दूसरा मैक्रो लेंज जिससे आप डिटेल सॉट ले पाएंगे बहुत ही ज़्यादा बैकराउंड बलर के साथ तीसरा फीसे लेंज जिससे आप एक गोप्रो वाला सीन क्रेट कर सकते हैं बट उसके अलावा बड़े वाले बॉक्स में सबसे इंट्रेस्टिंग इस्पेसल एंड यूसफुल लेंज है जो है टेली फोटो लेंज जिससे आप किसी भी स्मार्टफोन के कैमरे से टू एक से ज्यादा जूम या पोट्रेट मोड वाला सीन या लैंड्सकेप मोड वाला सीन क्रेट कर सकते हैं एक क्लिक में जो की फिजिकल हो की ना की सिस्टेमेटिक जो आज कल के सभी स्मार्टफोन में होता है और मैं इन में से दो प्रड़क्स को गिववे कर दूँगा जिसके मिलता है जिसे आप इन लैंसे को अपने स्मार्टफोन के साथ अटाच कर पाएंगे उसके बाद ये है लैंस जिससे मैं अभी के लिए साइड में रख देता हूँ उसके बाद बॉक्स के अंदर एक केरिंग पाउच है कुछ पेपर वर्क से और एक लैंस क्लिनिंग क्लोथ तो सबी चीजों को साइड करते हैं और आते हैं इस लैंस पर लैंस का वेट काफी रिजिड है मतलब इसके साइज के साब से इसका वेट थोड़ा हेवी है क्योंकि इसकी फुल बॉडी मेटल की है और लैंस पे कवर लगा हुआ है दोनों तरब जिससे हटाने पर आपको ये लेंस दिखेगा जो की काफी फाइन क्यों का लग रहा है और साइड में वाइड एंगल लेंस के बरे में सेम किया हुआ है दूसरे साइड के कवर के अंदर वो पार्ट है जहां से आपको इसे अपने कैमरा से अटाच करना है इस तरह से इसे क्लिप के साथ स्क्रू करके करके आप काफी wide angle shots ले सकते हैं जो की काफी ज़्यादा फर्क create कर रहा है वो भी बीना quality loss के जो की सबसे बड़ी बात होती है बहुत ही ज़्यादा difference create कर रहे है यह जिससे तब use किया जा सकता है जब आप vlogging कर रहे हो landscape scene capture करना चाह रहे हो या आपके frame में object अच्छी तरह से fit नहीं बैठता तब आप इसे use कर सकते है और उसके बाद next box के अंदर एक macro lens है जिसके अंदर वो सारी चीज़े या accessories available है जो first box के अंदर था और ये है lens lens की glass और product की finishing काफी premium तरीके की है और ये एक 25 mm का 15x zoom वाला macro lens है जिसे smartphone में लगाने के बाद आप किसी भी चीज़ की macro shots ले सकते हैं जिसमें आपको हर एक चीज़ में इतना ज़्यादा detail देखेगा जो आप अपने naked eye से कभी भी ने देख सकते हैं और last वाले lens की तरह इस lens से भी 1% के भी quality loss नहीं हो रही है जो आप clearly देख सकते हैं और मैंने यहां कुछ photos क्लिक किये जिसमें आप picture की clarity और background blur को अच्छे से notice करें तो DSLR वाली feeling आरी होगी बट अभी भी दो और lenses बाकी है जो की बहुत ज़्यदा interesting और useful हो सकती है सो third box के अंदर three in one kit है जिसमें आपको तीनो तरह के lens एक साथ combine मिलते है उन users के लिए जो यह सारे lens afford नहीं कर सकते हैं या afford करना ही नहीं चाते हैं बट आपको यह अभी सिर्फ दो lens दिख रहे होंगे क्यूंकि third lens एक दूसरे के साथ combined है और first lens जो है वो सायद wide angle and face eye या सो यह है 0.63 का wide angle lens और 15x का macro lens जिनने आप इस तरह से गुमाकर attach ये detach कर सकते हैं और यह है face eye lens जो की 230 degree का है और इन सभी lens की सिर्फ size चोटी है बट quality के compare में बड़े lens है यह सिर्फ कुछी minor difference create करते हैं तो अब directly jump करते हैं सबसे interesting and useful lens पे जो है telephoto lens तो box के अंदर आपको as usual यह clip मिलता है then यह क्या है we'll check it after sometime और यह है lens काफी जदा heavy और बहुत जदा बड़ा यह lens and काफी dangerous लग रहे है देखने में dangerous मतलब देखकर लग रहा है कि हाँ इससे कहते है lens and believe me guys DSLR के बड़े बड़े lens तो मैंने देखा है बहुत बट एक smartphone के लिए इतना बड़ा lens कभी भी ने देखा था अपने आखों के सामने और इसकी glass बहुत ही eye catching है जिसके अंदर आप देखेंगे तो काफी गहरा ही नजर आ क्योंकि इसका size और design ही कुछ ऐसा है और ये hood है इस lens का जो इस सर ऐसे fit होगा and phone में attach करने के बाद बहुत ही futuristic लग रही है और अब मैं आपको इसे use करके दिखाता हूँ clearly पहले आप zooming power check के लिजे जो की easily measurable है मतलब जमिन आसमान वाला फरकेस में और quality भी 1% भी मतलब थोड़ी सी भी degrade नहीं हो रही है जो की सबसे बड़ी बात है और हम मुझे पता है कि ये बात मैं दुबारा बोल रहा हूँ हाँ I have to say क्योंकि बहुत सरे lens मिलती है market में जो 2x zoom देने का दावा करते हैं पर यूज करने पर आपको समझ में आ जाएंगे कि किस तरह से quality कहां से कहां चले जाती है एक lens को यूज करने में तो अब मैं आप लोगों को इस lens से portrait mode and landscape mode के कुछ samples दिखाता हूँ comparison के साथ जिसमें आप आराम से फर्क देख सकते हैं और blur देख सकते हैं background में जो की perfect मतलब systematic नहीं है जिसमें बहुत सरे parts को सीट से differentiate नहीं किया जाता और blur होने वाले चीज clear रह जाती है और clear रहने वाले चीज blur बट इन portraits में कहीं भी वैसा error आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि यह hardware के help से किया गया है ना कि system के help से और landscape mode भी बहुत ही clear and accurate है जिसमें आप background blur आसानी से measure कर पा रहे होंगे और smartphone के camera को control करने में या उसके limitation के बारे में या उससे ज़्यादा से ज़्यादा extract करने में मैं काफी ज़्यादा pro रह चुका हूँ और इस lens को use करके मैं थ YouTube की सारे lenses तो interesting and useful थे इपट टेली photo lens exceptional रहाँगा तो उसके लिए at least एक like तो बनता है आपके तरप से और giveaway के लिए video को share करके सिर्फ नीचे एक random comment करना है जिसमें से मैं दो winner चूज करके अपने Instagram profile पे post करूँगा So this is me Suraj from ACD Freak and I will see you guys in the next phone